दोस्तों ट्रेन में हर कोच में लगी चेन को खीचने का मन या फिर कह सकते हैं चेन को खीचने की इच्छा हम सब की होती है पर क्या आप जानते हैं भारते रेल आपको कई तरह की छूट देता है जिसमें ट्रेन की चेन खीच देना भी शामिल है यानि चेन खीचना लीगल मान जाएगा पर ऐसा तभी हो सकता है जब आपके पास कोई वैलिड रीजन हो तो आईए जानते हैं इस वीडियो में नमबर वन दोस्तों अगर ट्रेन आगे बढ़ना शुरू हो गई है और आपके साथ कोई सीनिय सिटिजन है जिसकी उम्र साथ के पार है या फिर आपके साथ का कोई छोटा बच्चा छूट रहा है तो ऐसी स्थिती में ऐसी सिचुएशन में आप ट्रेन की चेन खीच सकते हैं और ट्रेन स्थिचन छोड़ चुकी है तो ऐसे में भी आप ट्रेन की चेन कीच कर मदद कर सकते हैं। 3. अगर ट्रेन में कोई भी व्यक्ति किसी भी माईला के साथ छेड़ चाड़ बद तमीजी या फिर किसी भी तरह की बद सलूकी आपके साथ करता है या फिर आप किसी भी तरह की चूरी या लूट पार्ट के शिकार हो रहे हो तो ऐसे में भी आप ट्रेन की चेन खीच सकता है दोस्तों इंडियन रेलवेस की ओर से दी गई लीगल एडवाइजरी में एक लाइफ सेविंग एक्ट भी शामिल है अगर आपके साथ का या फिर कोई भी वक्ती जो आपको लग रहा हो कि वो गिर सकता है या फिर ट्रेन से नीचे गिर ही गया हो तो ऐसे में भी आप ट्रेन क की चेन खीच सकते हैं नंबर फाइफ दोस्तों एक आखरी और सबसे ज़रूरी यानि अपात कालीन का समय जैसे ट्रेन में आग लग जाना ऐसे समय में ट्रेन की चेन खीचने में बिलकुल संकोच ना करें दोस्तों चेन पूलिंग का दुरिप्योग करने पर इंडियन डेल पकड़े जाने पर 6,000 से लेकर 10,000 रुपय तक का जुर्माना हो सकता है और दूसरी बारी में पकड़े जाने पर तीन महिने की जेल से कम सजा नहीं हो सकता है दोस्तों आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें अपन